हेलो एवरीवन, तो जब भी हम शादी पार्टी या किसी रेस्टोरेंट जाते हैं तो Paneer tikka हमें सबको बहुत पसंद आता है और हम सोचते हैं कि घर पे इसे कैसे बनाएं। तो आज मैं आपको यही Recipe बनाऊंगी। आपका शादी पार्टी रेस्टोरेंट से भी अच्छा Paneer tikka आप घर पे एकदम आसानी से Bina तंदूर बिना ओवन के कैसे बना सकते हैं। तो आज की Recipe में हम बनाएंगे एकदम Restaurent style paneer tikka. तो चलिए Recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बाज़ार जाके फ्रेश पनीर ले आएँ। पनीर हमेशा फ्रेश ही यूज़ करें, इससे आपका Paneer tikka का बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। फ्रेश पनीर ले लेंगे, उस इस तरीके से हम क्यूब्स में कट कर लेंगे। ताज़ा पनीर रहेगा तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसके बाद एक बाउल में ले लेंगे थोड़ा सा दही। उसके बाद डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा रोस्टेड जीरा पाउडर, काली मिर्ची का पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी। यहाँ पे मैंने बेसन को थोड़ा भून लिया था। उसके बाद डालेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार। और यहाँ पे मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। इन सभी को अच्छे से हम मिला लेंगे। मस्टर्ड ऑयल को पहले थोड़ा गर्म कर लिया था, फिर ठंडा करके डाला है। सभी को अच्छे से मिलाने के बाद यहाँ पे सब्जियों को मैंने इस तरीके से क्यूब्स में कट कर लिया। मैंने लिए थोड़े से प्याज, कैप्सिकम और टमाटर। उसके बाद पनीर को हम मिला के थोड़ा नींबू का रस डाल के सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैरिनेट हो जाए हमारी सारी सब्जियां और 10-15 मिनट के लिए इसे इसी तरीके से छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने Paneer tikka स्टिक ले ली। आपको किसी भी शॉप पे ये मिल जाएगी स्क्यूअर्स के नाम से। आप इसमें सारी सब्जियों को इस तरीके से अरेंज कर लें वन बाय वन। ध्यान रखिए कि अच्छे से कोटिंग हो गई हो हमारे सारे मसालों की सब्जियों पे, इसलिए हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही मैरिनेट होने देंगे। उसके बाद ही हम सारी सब्जियों को स्क्यूअर्स पे अरेंज करेंगे। सारी सब्जियों को इस तरीके से अरेंज कर लिया स्क्यूअर्स पे, तो हमारे सारे Paneer tikka हमने रेडी कर लिए। इसे भी 10 मिनट के लिए आप रेस्ट करने दीजिए। अब Bina तंदूर और ओवन के हमने आज यहाँ पे बनाया है तवे पे, तो तवे को अच्छे से मस्टर्ड ऑयल या घी से हम ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद अरेंज कर लेंगे उस हमारे सारे Paneer tikka स्क्यूअर्स। ऊपर से और बटर या तेल लगाएं। उसके बाद चारों तरफ से लो फ्लेम पे हम अच्छे से पका लेंगे जब तक कि अच्छे से चारों तरफ से कुक नहीं हो जाता है। अब इस 10 से 15 मिनट बाद हम देखेंगे कि हमारे सारे टिक्का तैयार है। ऊपर से बटर अप्लाई करें, चाट मसाला स्प्रिंकल करें और हरी चटनी और प्याज के साथ सर्व करें।